17 अगस्त से विधानसभा सत्र की शुरुआत होने जा रही है। ये 2021 का द्वितीय सत्र है। इसको लेकर बातचीत करेंगे हम हृदय नारायण दीक्षित से, विधानसभा अध्यक्ष हैं। सर, 17 अगस्त से शुरुआत हो रही है, इस बार फिर हंगामा खेज सदन के आसार नज़र आ रहे हैं और किस तरह से इसको मैनेज करना है, क्या कुछ है विपक्ष से अपील आप?
मुझे विश्वास है कि विपक्ष मुद्दा आधारित बहस करेगा और सदन के समय का सदुपयोग सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों करेंगे। तमाम समस्याएँ होती हैं, सदन में उठ जाती हैं, तो उन पर गंभीर चर्चा भी हो जाती है और उनके समाधान के लिए भी उत्साहवर्धक नतीजे आते हैं। तो मुझे तो विश्वास है कि कोई हंगामा, ऐसा हंगामा जो सदन की परंपरा और नियमावली के विरुद्ध हो, नहीं होगा।
सर, एक सवाल और था, कोविड प्रोटोकॉल का किस तरह से पालन कराएँगे आप, क्योंकि देखा जा रहा है कि तीसरी लहर भी तेज़ी के साथ आ रही है और केसेस लखनऊ में भी लगातार बढ़ रहे हैं। कभी मुंबई से आने वालों पॉजिटिव मिलते हैं, कभी केरल से आने वाले पॉजिटिव मिलते हैं। धीरे धीरे ग्राफ कहीं ना कहीं अब बढ़ता हुआ फिर से नज़र आ रहा है। ऐसे में विधानसभा सत्र चलाने के लिए कितनी चुनौती है?
चुनौती इसलिए नहीं है कि पीछे का सत्र भी कोविड के भारी प्रकोप के बीच हुआ था। सत्ता पक्ष और प्रतिपक्ष दोनों ने कोविड प्रोटोकॉल के पालन में हमारा सहयोग किया था और इस बार भी हम लोगों ने तय किया है कि कोविड प्रोटोकॉल का पालन शत प्रतिशत करेंगे। इसके लिए हम फिर से विपक्ष की बैठक बुलाएँगे और अन्य हमारे शुभचिंतक जैसे आप सब पत्रकार मित्र हैं, उनसे अलग अलग बात करेंगे और हर हालत में कोविड प्रोटोकॉल का पालन होगा।
सर, तमाम विधायक ऐसे हैं जो लंबे समय से सदन की प्रक्रिया में भाग नहीं ले रहे हैं। सदन चलता है और एक चिट्ठी भी एक वकील साहब ने आपको पत्र लिखा था, मुख्तार अंसारी हैं और दीगर जो विधायक हैं उनकी सदस्यता समाप्त करने को लेकर, उस पर क्या कोई विचार चल रहा है, उस पर कोई मुकदमा चल रहा है आपके वहाँ पे?
नहीं, हमारे यहाँ कोई मुकदमा नहीं, ज्ञापन दिया था, ये बात सही है, लेकिन कोई हमारे यहाँ मुकदमा तो दल बदल वाले में हमको अधिकार है सुनने का। ऐसी याचिकाएँ आदरणीय सदन ही निपटाता है। हमारे पास व्यक्तिगत रूप से या सरकार के पास व्यक्तिगत रूप से अधिकार नहीं होते। सदन में ये गैरहाजिरी का प्रस्ताव अगर आता है तो उस पर विचार होगा।
फिलहाल अभी मुख्तार अंसारी को लेकर कोई विचार नहीं चल रहा है। उनके परिवार वालों का कहना है कि सरकार उनको सदन में जेल से नहीं भेजना चाहती। पिछले कई बार जेल से वो सदन में आते रहे हैं, लेकिन अब जो है वो सरकार नहीं चाहती कि वो सदन में जाए।
नहीं, सदन कोई भी व्यक्ति जो भारत की विधि व्यवस्था के अंतर्गत निरुद्ध है जेल में, तो दो तरह के लोग जेल में निरुद्ध होते हैं। एक ऐसे जो न्यायिक अभिरक्षा में होते हैं, अर्थात उनको सज़ा नहीं हुई। एक ऐसे हैं जिनको सज़ा हो गई है। ये दो तरह के अभियुक्त होते हैं। न्यायिक अभिरक्षा वाले लोगों को जिन पर सज़ा नहीं हुई, निर्णय कोर्ट लेता है। कोर्ट आदेशित करता है कि भाई आप इनको सदन में हिस्सा लेने दें, लेकिन जिन्हें सज़ा हो गई है उनके बारे में उच्च स्तरीय निर्णय ही होते हैं। और कोर्ट की चूंकि मान्यता आ गई है काफ़ी समय पहले कि सदन में बुलाए जाने की आवश्यकता नहीं है, माननीय न्यायालय का पहले का फैसला है, तो इसी आधार पर हम काम करेंगे।
सर, एक आखिरी सवाल ये था कि कई लोगों की सदस्यता रद्द हुई, जैसे अब्दुल्ला आज़म हैं, तमाम लोगों की, और कई लोगों की सदस्यता को लेकर पीठ पर सवाल खड़े किए विपक्ष ने, जैसे कांग्रेस नेता अदिति सिंह की जो सदस्यता थी उसको लेकर कांग्रेस के तमाम नेताओं ने पीठ पर सवाल खड़े किए कि जो लोग भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो रहे हैं उनकी सदस्यता नहीं शामिल की जा, नहीं बदली हटाई जा रही, और जो लोग किसी दूसरे दल में जा रहे हैं या द्वेष भावना से लोगों की सदस्यता जो है वो समाप्त की गई है।
सदस्यता तो हमारे यहाँ अभी किसी की समाप्त नहीं हुई, और हम जब दल बदल कानून के अंतर्गत सुनवाई करते हैं तो ये एक न्यायिक कार्रवाई होती है, प्रशासनिक नहीं। और न्यायिक कार्रवाई में दोनों पक्षों के वकील भी हमारे यहाँ आए थे प्रत्येक मामले में, जैसे नितिन अग्रवाल जी का मामला भी लंबित है, तो दोनों पक्षों के अधिवक्ताओं को सुनकर संविधान के अनुरूप हम फैसला लेते हैं, वो कोई राजनैतिक निर्णय नहीं होता।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आप सुन रहे थे हृदय नारायण दीक्षित जी को, विधानसभा अध्यक्ष हैं और 17 तारीख से सदन की शुरुआत हो रही है। तमाम मुद्दों पर हमने इन्होंने इनसे बातचीत की, इन्होंने बड़ी ही बेबाकी के साथ सारे सवालों के जवाब दिए और साफ तौर पर विपक्ष से भी इस बात की अपील की है कि जिस तरह से विधानसभा सत्र कोविड में शुरू होने जा रहा है, मुद्दों के आधार पर बहस की जाए ताकि जनता का भी फायदा हो और जनता के हित से जुड़े हुए जो मुद्दे हैं वो सदन में उठाए जा सकें। कैमरामैन गिरीश के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।